नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। रीवा जिले के त्योंथर तहसील से लगा हुआ ग्राम अंजोरा, यहाँ एक परिवार को बड़ी ही अजीबोगरीब बीमारी है, जिसके चलते परिवार के पांच सदस्यों का शरीर सूख गया है। पांचों सदस्यों का शरीर इतना सूख गया है कि त्वचा हड्डियों से चिपक गई है। कई डॉक्टरों से इलाज कराने के बावजूद भी इनकी हालत में कोई सुधार नहीं हो पाया है। इलाज से परेशान इस पीड़ित परिवार की दिमागी हालत भी खराब हो चुकी है। वहीं हैरानी की बात तो यह है कि स्वास्थ्य विभाग भी इस बीमारी का पता नहीं लगा पाया है, जिसको लेकर हाल ही में मनीष यादव ने प्रदेश के मुखिया शिवराज सिंह चौहान से अपने इस अनजान बीमारी को इलाज कराने की बात कही थी। साथ ही यह भी कहा कि अगर इलाज संभव नहीं है तो हमें इच्छा मृत्यु की, उन्होंने इच्छा मृत्यु की भी मांग की है। वैसे तो दुनिया में तमाम तरह की बीमारियां हैं जिसमें इंसान परेशान रहता है, उससे निजात पाने के लिए तमाम प्रयास करता है और कहीं ना कहीं लगभग उन बीमारियों का इलाज भी संभव हो जाता है। लेकिन सोचिए, जब इंसान की बीमारी का लंबे समय से पता ही ना चले कि आखिर उसे हुआ क्या है, किन कमियों के कारण उसे दिक्कत हो रही है, तो क्या होगा? अगर कोई कारण ही ना पता हो बीमारी का और बीमारी का नाम ही ना पता हो, तो फिर इंसान उस हिसाब से इलाज कैसे करा सकेगा? कुछ इस तरह की ही पीड़ा से गुजर रहे हैं रीवा जिले के त्योंथर तहसील से लगे हुए अंजोरा ग्राम में एक यादव परिवार, जहां पांच लोग एक अजीबोगरीब बीमारी से बेहद परेशान हैं। त्योंथर के अंजेरा अंजोरा गांव के निवासी मनीष यादव और उनके भाइयों सहित उनकी एक बहन भी इस अनजान बीमारी से ग्रसित है, जिसको लेकर परिवार वालों ने भी छोटे से छोटे, बड़े से बड़े डॉक्टरों को इलाज के लिए दिखाया, लेकिन इलाज के बाद अभी तक इन सब की हालत में कोई सुधार नहीं हो पाया है। रीवा जिले के सुहागी स्थित उसर गांव के रहने वाले एक किसान परिवार के बच्चे अजीब सी बीमारी से जूझ रहे हैं। आज जब मेडिकल साइंस युग में बड़ी से बड़ी बीमारी की जानकारियां व उनका इलाज संभव है, तो वहीं तहसील मुख्यालय से महज छः किलोमीटर की दूरी पर स्थित उसर गांव के रहने वाले किसान राम नरेश यादव का परिवार और उनके बच्चों की बीमारी बेहद परेशान कर रही है। कृषि कार्य कर परिवार का भरण पोषण करने वाले राम नरेश यादव के पांच पुत्र हैं, जिनमें से तीन पुत्र अनीश, मनीष और मनोज किसी अनजान बीमारी से ग्रसित हैं। परिजनों ने बताया कि यह तीनों बचपन में पूरी तरह से स्वस्थ थे, जैसे ही उनकी उम्र बढ़ गई तो इनका शरीर सूखता चला गया। उन्होंने कहा कि हमने हर संभव इलाज करवाया, और सभी बच्चों का इलाज करवाते आ रहे हैं, लेकिन ना इस बीमारी का पता चल पा रहा है और ना ही यह बच्चे ठीक हो पा रहे हैं। लिहाजा अब राम नरेश यादव के तीनों पुत्र बीमारी के कारण शारीरिक रूप से पूरी तरह असक्षम हो चुके हैं। बेहद दुख की बात तो यह है कि इन बच्चों के पिता राम नरेश यादव भी बीते वर्ष इलेक्ट्रिक करंट लगने से स्वतः ही शारीरिक रूप से कमजोर हैं। ऐसे में आर्थिक रूप से कमजोर इस किसान परिवार के सामने इन दिव्यांग बच्चों का देखरेख व उपचार एक बड़ी चुनौती बन चुका है। परिवारजनों की माने तो उनके इस पीड़ा पर शासन, प्रशासन और क्षेत्रीय जनप्रतिनिधियों ने अभी तक कोई संवेदनशीलता नहीं दिखाई है, जबकि इन हालातों से जूझ रहे इस गरीब किसान परिवार को जिम्मेदारों की संवेदनशीलता की सख्त जरूरत है। अब मनीष यादव और उनके भाइयों का दिल्ली के एम्स में इलाज होगा। राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा ने मानवता की मिसाल पेश की है। उन्होंने यादव परिवार के लोगों को पूरा विश्वास दिलाया है कि अब उनका इलाज दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में होगा। इसकी जानकारी और उन्होंने ट्वीट करके दी है। रीवा से दिल्ली तक का सफर और ट्रीटमेंट में पूरे तरीके से सहयोग देने की बात राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा ने कही है। Twitter पर राज्यसभा सांसद विवेक तन्खा ने इस पूरी जानकारी को ट्वीट किया है।
मेरा नाम मनीष कुमार यादव है। मैं जिला रीवा, तहसील त्योंथर, ग्राम पंचायत अंजोरा, अहिरान टोला का निवासी हूँ। और हम हम लोगों को अजीब सी बीमारी है जो हमें है और हमारे दो भाई और एक बहन को भी है। निरंतर शरीर सूखता चला जा रहा है। हमने अपने स्तर से इलाज करवाया इधर उधर के हॉस्पिटलों में, लेकिन अभी तक बीमारी क्या है इसका पता नहीं चल पाया है। और स्वास्थ्य विभाग अभी तक रीवा का स्वास्थ्य विभाग ये बोला कि आपका बीमारी का रिसर्च एम्स दिल्ली और पीजीआई लखनऊ से डॉक्टर आएँगे कैंप लगेगा रीवा में तो आपका रिसर्च होगा, इलाज होगा। लेकिन ना तो कोई डॉक्टर आया और ना ही कोई इलाज हुआ है मतलब कैंप लगा यहाँ पर। फिर हम परेशान हैं, निरंतर प्रयास कर रहे हैं कि हमारी पीड़ा को सरकार सुने और हमारा इलाज करवाए, हम लोगों का एक नया जीवन प्रदान करे। हम अपने मतलब जीवन से बिल्कुल परेशान हो गए। सरकार को इस बीमारी के बारे में अवगत कराते, इतना ट्वीट किया, इतना न्यूज़ में चलवाया सभी दोस्तों को लेकर कि हमारे मदद करें, आप सरकार तक हमारी बात को पहुंचवाइए, लेकिन सरकार तक एक भी बात हमारी नहीं पहुंच पाई। तो इसलिए हमने एक वीडियो बनाया कि सरकार अगर हम लोगों की इलाज नहीं करवा सकती है तो कृपया इच्छा मृत्यु देने की कृपा करें। हम तैयार हैं, हमें इच्छा मृत्यु दीजिए, हम ये जीवन नहीं जी सकते हैं अगर हमारी सरकार इलाज नहीं करवा सकती है तो। हमने ट्वीट किया था और विवेक तन्खा जी से हमने जबलपुर किसी सदस्य पत्रकार से मैं नंबर लिया विवेक तन्खा। मैं देखा कि विवेक तन्खा जी बहुत गरीबों की, पीड़ितों की मदद कर रहे हैं, इसलिए हमने बहुत कई दिनों के बाद उनका नंबर मिला, हमने फ़ोन पर बात किया, बोला सर ऐसी ऐसी बात है, तो उन्होंने कहा आप व्हाट्सअप करिए, आप निश्चिंत रहिए, हम आपकी मदद करेंगे। तो फिर हमने उनके पास व्हाट्सअप मैसेज किया, मैसेज देख करके बोले कि आपसे तत्काल हमारी ऑफिस संपर्क करेगी और हम आपके इलाज के लिए एम्स में बात किए हैं डॉक्टर गुलेरिया जी से और आपका इलाज होगा।